इजराइल लगातार ये कह रहा है कि हम हमास को निशाना बना रहे हैं। हम हमास को निशाना बनाने के लिए गाजा पर लगातार 250 से ज्यादा तमाम जगह पर एयर स्ट्राइक कर रहे हैं, क्योंकि हमास को खत्म करना ही हमारा इकलौता मकसद है। लेकिन इस लौते मकसद में वो जिस तरह की तबाही मचा रहा है, उसके बाद गाजा पूरी तरह से तबाह होता दिखाई दे रहा है। इसी बीच ऐसी ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं कि हम आपको दिखा भी नहीं सकते। हर जगह वीडियो जारी होते हैं तभी दिखता है कि हर जगह लाशें बिखरी हुई हैं। लाशें बिखरने के साथ-साथ अब बॉडी भी पूरी नहीं है। बॉम्बिंग के जरिए लोग पूरी तरह से लोथड़े उठा रहे हैं अपने परिवार वालों के। पहचान में नहीं आ रहा कि कौन किसकी बॉडी है और ये मंजर रुकने का नाम नहीं ले रहा। अक्सर कहा जाता है कि एक तस्वीर जिससे पूरी दुनिया दहल जाती है, लेकिन बीते उनतीस दिनों से लगातार तस्वीरें सामने आ रही हैं फिलिस्तीन से, लेकिन पूरी दुनिया खामोश है। उस खामोशी में जिस तरीके से इजराइल को अमेरिका का सपोर्ट मिल रहा है, उस सपोर्ट से ये साफ दिखता है कि कैसे तबाही मचाने में अमेरिका भी पूरी तरह से इजराइल के साथ है। और अफसोस की बात यह है कि तीन बिलियन की जो सुविधा है, जो आर्थिक मदद है, अमेरिका इजराइल को प्रोवाइड करा रहा है, जबकि अगर हम गाजा की तरफ देखते हैं तो वहां पर पीने के लिए पानी नहीं है, दवाइयां नहीं है, मेडिकल फैसिलिटीज नहीं है, खाने की तबाही है, हर जगह हर चीज की कमी है, तबाही ही तबाही है। यहां तक कि अगर तस्वीरों को देखें तो कफन के लिए भी अब जगह नहीं है, कफन भी लोगों को नहीं मिल रहे हैं। एक के ऊपर एक को रखकर आखिरी अलविदा कहा जा रहा है अपनी आंखों से। लेकिन इसके बावजूद यूनिवर्सिटी, जो गाजा की इकलौती यूनिवर्सिटी है, उसको भी एयर स्ट्राइक के जरिए खत्म कर दिया गया है। लेकिन अब सवाल इस बात का उठता है दोस्तों कि इजराइल का दावा यह है कि वो हमास के ठिकानों पर कर रहा है। हमास के ठिकाने तमाम सुरंगों के अंदर हैं, तो वो सिविलियंस पर किस बात का हमला कर रहा है और हर कोई इसे खामोशी से तमाशे के साथ देख रहा है।
अब जब एक महीना इस जंग को होने आया है तो दस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और पांच हजार से ज्यादा मरने वालों की संख्या बस बच्चों की है, महिलाओं की है। तो ये कैसा जंग है जहां पर बच्चों और महिलाओं को निशाना बनाकर अपनी मर्दानगी दिखाने की कोशिश की जा रही है और हक और बातिल की लड़ाई में हर कोई अपने अपने हिस्से की लड़ाई लड़ रहा है, जिसमें ये साफ दिख रहा है कि जमीनी तौर पर लगातार इजराइल पिट रहा है और पीछे खिसकता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन जैसे ही ये लगातार यूनिवर्सिटी को उड़ाना, घरों पर हमले करना और तो और महिलाओं को निशाना बनाना, ये साफ दिखाता है कि इजराइल की हार होना तो पक्की है। वो चाहे जितना भी हरकत कर ले, बॉम्बिंग कर ले, एयर स्ट्राइक कर ले, जमीन में घुसने का दावा कर ले, लेकिन सच्चाई यही है कि इस हक और बातिल की लड़ाई में अगर जीत किसी की होनी है दोस्तों, तो वो सिर्फ और सिर्फ फिलिस्तीन की होनी है।